आप सब का वापस से स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल गोल्डन स्पाइरल डेजाइन्स बाई पूजा डब्राल आप इस चैनल को इतना प्यार दे रहे हैं और इसकी ग्रोथ में हमें काफी सपोर्ट कर रहे हैं उसके लिए थैंक यू सो मच आप सबी जानते हैं गोल्डन स्पाइरल डेजाइन्स अथोराइस्ट एक्स्क्लूजिव चैनल पार्टनार है स्लीक किचिन्स बाई एशन पेंट्स के और आज हम जिस साइट पर है वो ओबरॉय एनिग्मा का साइट है अगर आप लोग थोड़ा सा अप्री आदाश पर के हैं और जो नहीं मिले हैं वो आए बटन को क्लिक करिए आप पिछला व्लॉग देखिए जिसमें इस साइट का मैंने काउंटर टॉप का एग्जिक्यूशन कैसे होता है मॉड्यूलर किचिन में बेस के कारकस कैसे लगते हैं उनका इंस्टॉलेशन कैसे होता है काफी सारे टेक्निकल एस्पेक्ट की बात की थी लॉंग विडियो प्लंबिंग, एलेक्ट्रिकल एंड सिविग तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं किचिन अब ये रेडी है और हम इस किचिन का टूर करते हैं क्योंकि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि ये किचिन जब रेडी हो जाएगा तो मैं आपको इसका टूर कराऊंगी, दो रीजन है इसका टूर करने का, एक मैंने आपसे बात किया था कि स्लीक महंगा नहीं है, बजट फ्रेंडली किचिन आप ये देख रहे हैं, हुज प्लेटफॉर्म, पंदरा फुट का प्लेटफॉर्म जो आप देख र तो पूरे किचिन के टूर के लिए और इसकी कॉस्टिंग जानने के लिए, एंड तक वीडियो के साथ जड़े रहे हैं, लेट स्टार्ट जैसे इस प्रोजेक्ट के हम डीटेल्स पिछली वीडियो में हम दे चुके हैं, आपको अप उस वीडियो में देख सकते हैं, क्या साइट कंडिशन था, क्या रेक्वार्मेंट से, क्या हमने रखा, क्या निकाला और कैसे वापस से लगाया कैसे electrical retain हुआ, कैसे plumbing retain हुआ जो builder का था और किस तरहां से हमने उसी layout में existing electrical and plumbing और civil जो tiles है उनके साथ में काम किया इन सब बातों की जानकारी के लिए आपको देखना पड़ेगा पिछला वाला वीडियो तो हम स्टार्ट करते हैं, जैसे आपको पता है यह sink, builder का ही sink है, existing plumbing point से हमने कोई छेड़कानी नहीं करी है तो हमने पिछली बार देखा था, खाली कारकस देखा था, उसमें यह shutters नहीं थे installed अभी आप देख रहे हैं, बहुत ही basic इसमें आपको accessories देखेंगे इसके जो fittings and all हैं, वो काफी long lasting durable है, 10 years warranty है, लेकिन काफी reasonable range में sleek ने यह product range अपना launch किया हुआ है tough advance by Asian paints के soft closing fittings है, क्योंकि इसको lease पर देना है हमारे client को तो basic हमने detergent holder used किया है, ताकि इसमें जो utilities हैं, जो necessities हैं वो store हो सकें यहाँ पर एक basic SS का bin holder है, एक ring है, इसमें और भी काफी सारे type के options आते हैं जो आप मेरे पुराने vlogs पर जाके देख सकते हैं, उसमें हमने काफी explore किया हुआ है तो यह वाला section आप जो देख रहे हैं, तो ओब्रॉय में अभी gas pipeline नहीं आई है ओब्रॉय जो LBS पर है, मुलंड में है, positions चल रहे हैं यहाँ पर, अभी तक gas pipeline आई नहीं है तो यह जो section है आप हमने plan किया है cylinders के लिए, so in future जब यहाँ पर pipeline आ जाएगा तो इसको as a storage cabinet use करेंगे, इसमें हम इसका shelf add कर देंगे, आप देख रहे हैं, नीचे हमने floor को बिल्कुल level पे रखा है, zero level पे, यह skirting निकाल कर, easily cylinders को बाहर pull out किया जा सकता है यहाँ पर आप जो finish देख रहे हैं, वो high gloss laminated, बहुत ही प्यारा सा Irish color है, इसकी monodomy को break करने के लिए हमने use किया है black color की G section handles का, जो की इसकी कुपसूरती को काफी बढ़ा रहा है, बहुत निखार रहा है, आप खुद देख सकते हैं बात करते हैं इस section की, यह है हमारा hop का section, तो इसमें आप जी जो drawer की मैंने बात की थी, इस बार यह grass के fittings नहीं है, क्योंकि budget में kitchen को रखना था, storage देख रहे हैं, आप काफी है, kitchen का size बहुत बढ़ा है, तो हमने fittings को basic रखा, लेकिन 10 years warranty you're going to get on these kitchen also, so, यहाँ पे Asian paint के tough advance tandem है, marine ply material यूज हुआ है, आप देख सकते हैं, multi-purpose drawers है, can keep anything, like जो हमने grass के पहले देखे हुए है, tandem, बिल्कुल वैसे ही है, you can see, now, हम अगर इस section की बात करेंगे, तो यह section design हुआ है, cutlery के लिए, this is one of the option for cutlery, then again, this is for cup and saucer, आप देखेंगे, इन tandem में, यह जो fittings है, यह detachable होते हैं, आप इनको निकाल के easily clean भी कर सकते हैं, बहुत ही easy to access product है, यह user friendly product आप कह सकते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे, sleep का Asian paint का branding है, soft closer आप देख रहे हैं, किस तरह से हो रहा है, same, this section is planned for their thali and plate, again it is detachable, you are seeing, easily we can detach it, and इसको clean कर सकते हैं, आराम से, okay, you can see the smoothness of the fitting, I hope video में आप उस smoothness को feel कर पा रहे हूं, again tandem drawer से, यह heavy dabbas, बड़े utensils, हमारे पास kukar kडाई, पतीले होते हैं उनके लिए, and यहाँ पर planned हुआ है spice rat, जो की two tier है, तो यहाँ पर आप अपने masala dabbas, bottles and all सारा कुछ स्टैक कर सकते हैं, So, हमने जिस तरह से पिछले वीडियो में बात की थी, कि यह पूरा modular में change हुआ है, इसका base का structure कुछ और था, metal का structure था, वो सारे details के लिए आप इस वीडियो को relate कर पाएं, Please i button पर click करके उस वीडियो को जरूर देखिए, उसमें मैंने यह backsplash क्यूं plan हुआ है, वो भी आपको detail में बताया है, So, यह upper cabinet है आपके, आप देख सकते हैं, This is for your storage purpose, hinges soft closing है, आप देख सकते हैं, G section handle plan हुआ है, Same unit है, यहाँ आपको मैं बताना चाहूंगी, यह वाले जो cabinets हैं, यह भी storage के लिए use हुए हैं, And this cabinet if you will see, this is for your water purifier, इसके बारे में भी हमने काफी बात की थी उस time पे हमारे साथ जो technician थे water purifier के वो भी थे इस discussion में, तो आप उस video में देखेंगे कि हमने क्या details discuss किया हैं, आपके plumbing से related, Okay, यह जो appliances है, Sleek time and again offers लेके आते हैं, बहुत ही consumer और user friendly company है Sleek, और dealers को भी बहुत support करते हैं, ताकि हम अपने clients को वो service, वो satisfaction वो provide कर पाएं, तो हम उसमें बिल्कुल भी compromise नहीं करते हैं, नहीं quality में और नहीं product की service में, तो आप देखेंगे कि यह जो appliances हैं, यह Sleek के काफी offers वगेरा चलते रहते हैं, appliances offer दिवाली time पे run होगा, तो if you are planning to make your kitchen, I would request आप हमारा जो experience center है, मुलून में जो Sleek का experience center है, रुद्वाल ग्रीन्स में, आप वहां आ सकते हैं, आप वहां पे basic to premium kitchen accessories and displays install हैं, उनको explore करिये and इस time हम appliances offer run कर रहे हैं, because of this festive season and there are huge discount offers also, so would like to request you please come down to our store, have a visit and just see the product which we are offering you, you will love it, so यहां पे हम बात कर रहे हैं, जो appliances से वह Sleek के ही use हुए हैं, आप देखेंगे इस site पे थोड़ा सा बिल्डर का technical issue था, जो कि हमने last time पे discuss किया था, तो यहां duct वाला chimney plan नहीं हुआ है, so यह inclined chimney है, Sleek का ही chimney है, यहां से इसका आप यह जो पैनल देख रहे हैं, यहां से आप इसका speed बढ़ा सकते हैं, 1, 2, 3 के options हैं, आप देखेंगे इस तरह से open करके इसका यह वाला filter है, in a 10 days time or a weeks time according to your cooking style, इसको just निकाई के easily under the tap water you can wash it, और यह easily यहां पे हो जाता है, cooking के लिए आपको proper enough light मिल जाता है, यह जो हॉब की बात करते हैं, यह भी स्लीप का ही हॉब है, 80 cm का width है इसका, और आप देख रहे हैं कि इसमें brass के burner है, आप देखेंगे 4 burner का hob है, enough space है, burners के बीच में, ताकि जो utensils आप जब रखेंगे, तो वो clash ना करें एक दूसरे से, and that's why इसका जो width है, यह बड़ा है, 80 cm है, square में नहीं है यह, so that's the reason कि यह एक particular requirement था, क्लाइन का, और उनोंने इस तरह का hob choose किया, ताकि दो burner के बीच में, enough spacing मिले, so guys, I hope, अभी तक वीडियो आपको पसंद आ रहा हो, और इतना प्यारा kitchen, बहुत ही कम rate में, अगर हमें sleek जैसी brand से मिल रहा है, तो फिर हमें और क्या चाहिए, आईए बात करते हैं, इस तरफ के corner की, यह जो खाली space आप देख रहे हैं, यह fridge के लिए space छोड़ा गया है, यहाँ पर एक छोटा सा storage unit plan हुआ है, जिसमें की एक shelf है, और अगें जो hinges हैं हमारे, वो soft closing hinges हैं आप देखेंगे, lifetime warranty है इनका, यह section specially we have planned for the microwave, stand alone microwave, तो यह तरह के arrangement आते हैं bracket पे, पीछे का section आपका छुप जाएगा microwave से, और यहाँ पर एक छोटा cabinet और है, जहां पर आप microwave के accessories रख सकते हैं, उसके बात करें अगर नीचे की, क्यूंकि यह kitchen जाने वाला है lease पर, तो यहाँ पर एक छोटा section plan हुआ है cabinet का, जिसमें shelf दी गई है, जहां पर heavy dabbas वगेरा अच्छे से store हो सकें, soft closing hinges हैं, so guys देखिए इतना बड़ा kitchen है यह, आप खुद देख रहे हैं यह Enigma का premium oproi का जो Enigma tower है, उसका premium 4 BHK जो उसका biggest area है, उसका kitchen है, huge platform you can see कि कितना length है platform को, तो यहाँ पर हम काफी सारे projects कर रहे हैं, पिकास हमारे store से बहुत pass है, और clients हमें पसंद करते हैं, they like our products, they like our services, इतना credibility है हमारा, हमारी bonding है हमारे clients के साथ, तो आप देखेंगे यह जो layout है, मैं आपको आगे tour कराने वाली हूँ, कि अपनी एक style होगी, अपनी एक theme होगी, मैं आपको video पर video डालूँगी, मैं vlogs करूँगी, मैं time निकालूँगी आपके लिए, ताकि आप देखेंगे कि इसी layout में, कितना कुछ create किया जा सकता है, कितनी possibilities हैं, उन सब को explore करने के लिए, आपको subscribe करना होगा, हमारे चैनल को, और यह video अगर आपको पसंद आया हो, तो इसे आप like करिए, subscribe करिए चैनल को, और share करिए, इस video को relate करने के लिए, मैं फिर से request करूँगी, i button क्लिक करिए, और इसका पुराना first part है इस video का, वो देखी execution phase, आप अच्छे से relate कर पाएंगे, कि किस तरह एक modular kitchen install होता है, क्लाइन का testimony बहुत जल्दी upload होने वाला है, NRI client है हमारे, तो आप सब देखेंगे, और हम मिलेंगे अगले vlog में, जो की बापस से एक kitchen का vlog है, उसके बाद हमारा एक interior project है, जिसका पूरा series start करेंगे, तो यह सब अगर आप चाहते हैं, कि आपसे miss नहीं हो, please subscribe our channel, thank you so much, see you again, bye bye.